सब्सक्राइब करें एलपेटल चैनल को और बेल आइकन दबाए किसानी संबंद जानकारी यूट्यूब पर देखने के लिए नमस्कार किसान भाईयो आप सबी काई अगवर फिर से स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल एलपेटल में काफ़े किसान भायों के लिए YouTube पर वीडियो मैंने देखे हैं जिसमें लिखा हुआ आ रहा है कि गेहूं की बंपर पैदावार कैसे ले ये डालेंगे तो काफ़ी अच्छी पैदावार होगी ये डाल दो तो काफ़ी अच्छा रिजर्ट मिलेगा तो आज हम जानेंगे कि क्या डालने से हमें क्या फायदा होता है सबसे पहले बात की जाए कि हम सब चीजे डाले लेकिन उससे हमारे खर्च का क्या पता चला है कि हमने डाली जितनी चीजे उतना ही हमारी पैदावार पर बढ़ा है तो हमें कोई फायदा नहीं है मतलब खर्च जो है वो कम होना चीए और पैदावार जो है अधिक होना चीए ऐसी अगर कोई चीज बताया तो उसके बारे में हम बात कर सकते हैं लेकिन इसमें बताया जा रहा है कि आप ये टॉनिक डाल लो ये चीजे डाल लो और सबसे आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा अच्छे पैदावार मिलेगी लेकिन इसमें ये नहीं बता रहे हैं कि इस पर खर्च कितना लगेगा तो आज मैं इसी टापिक पर बात करूँगा तो मैंने भी एक कॉंबिनेशन मनाया है जो मैं हमेशा अपने वो खेतों में उप्योग करता हूँ और उसका खर्च भी मुझे पताए कि कितने रुपे लगता है तो आखरी में मैं आपको खर्च भी बताऊँगा स्टाइडिंग मैं बताऊँगा कि कितने पैदावार पर फरक पड़ता है और क्या-क्या फाइदे है तो जो हमारी स्टेज है अभी के समय यह है बालियों की स्टेज बालियों की स्टेज मतलब उम्भी बाहर आना या फिर बाली बनना तो ये जो stage होती है सबसे normal और सबसे critical stage होती है जिस पर हम अपने गेहों के पैदावार को बढ़ा सकते हैं इसके अंदर दो काम होते हैं पहला होता है हमारी जो दाने का भराओ के लिए जितनी भी जगा होती है उनका बनना होता है दूसरा होता है flag leaf का निकलना flag leaf जो होती है वो हमारी आखरी leaf होती है हमारे गेहों के पत्ते की ये जो पत्ता होता है ये ही सबसे ज़्यादा खाना बनाता है और ये ही सबसे ज़्यादा हमारे फसल के पोधों को और बीच को देता है तो ये जो पत्त होता है इसकी भी सबसे ज़्यादा देख रहे हमें कन्यी होती है इसी time में हमारी बाली का size बन रहा है उसे भी हमें देखना होता है तो ये जो stage है इस समय अगर हम कोई सी भी चीज डालेंगे तो हमें काफ़ी अच्चे result मिलेंगे तो इसलिए मैंने ये विडियो बनाए है ताकि आपकी जब भी flag leaf निकलने वाली हो मतलब 12 से पहले वाली जो पत्ती है वो निकलने वाली हो तो आपको क्या-क्या करना चाहिए तो ये जो समय होता है इसके अंदर आपको तीन चीज़ों को डालना होगा जो की काफी सस्ते और काफी low budget में आती है जिसमें एक है आपका फपूंदी नासक दूसरा है आपका केट नासक तीसरा आपको डालना है टॉनिक अब ये तो बात हो गई कि हम को ये तीनों चीज़े डालने है अब बात करते हैं कि फपूंदी नासक हम डाले तो कौन सा डाले तो फपूंदी नासक जो है वो ट्राइजावल ग्रूप का कोई सा भी डाल दे उनका result जो है गेहों की फसल पर काफी अच्छा आता है अगर आ आपको और अच्छे result चाहिए तो आप टेविकोनो जॉल को 25.9% formulation में जो आता है उसे डाल सकते हैं अगर उसकी मातरा देखी जाया तो उसकी 180 ml एकर दी जाती है जो की काफी अच्छा result देता है अब हम बात करें कि ये दोनों डालने से आपको फायदा क्या होगा तो जो प् जो पत्ते होते हैं उन्हें हार्ड करता है जैसे आपके पत्ते हार्ड होते हैं तो पत्ते से क्लोरोफिल की जो मातरा होती है वो बढ़ जाती है अब क्लोरोफिल की जब मातरा बढ़ेगी तो आपकी जो फ्लैग लीफ है उसका साइज बढ़ेगा अगर उसका साइज पोपी किउनजॉल से काफी जाद अच्छा आता है क्योंकि टेपिक उनजॉल जो प्रिवन्टिव क्यूरेटिव दोनों ही होता है और इसका जो रिजल्ट है वह फाई टॉनीक जैसा भी होता है इसलिए आपको टॉनिक जैसा काम करता है वहीं देखा जाए तो कीट नासक में हमें क्या डालना है कीट डिनासव अगर देखी जाए तो हमारे किसान भाई जो है आज कल Cloroparfac 20% EC Formulation पर ज्यादा भरोसा कर रहे हैं गहू की फचल में वो हमारे गहू को नुक्सान पुचाती है क्यों पुचाती है? क्योंकि यह जो होता है हार्ड होता है हार्ड होने से क्या होता है कि जब आप इस्प्रे करते हैं तो आपकी जो पत्ते होते वो सिकुड जाते हैं पत्ते सिकुड दने से क्या होता है कि जो आपकी क्लोरोफिल बनना चाहिए उसकी जो मात्रा होनी चाहिए वो कम हो जाती है इसलिए आप इसका उपयो मोनोकोटोफास की अगर मातरा देखी जाए आपको कितनी डालनी है तो आपको 2500 ml एकर डालना है अगर आप 2500 ml एकर डालेंगे तो इसका रेजल्ट जो है वो काफी बढ़ियां आएगा आपकी इल्लिया तो भी सेस होती नहीं है फसल में लेकिन अगर होगी तो भी खतम हो जाएगी उसे के साथ जो टानिक का प्रभाव है वो काफी तेज हो जाएगा हमारी फसल के उपर अब बात होगी हमने फफून दी नासक डाल लिया उसके साथ एक कीट नासक डाल लिया अब टानिक में हमें क्या डालना है तो गेहूं के फसल के लिए काफी बहत्री टॉनिक है लियोसिन लियोसिन की अगर देखा जाए कि इसके अंदर chemical क्या होता है तो इसके अंदर chlorine होता है यह जो होता है 50% में होता है यह हमारे पोधु को क्या होता है रोग देता है जैसे आपको एक example बता दूँ कि आपकी जो flag leaf निकली हुई है इसके बाद आपकी बाली आने वाली है और आपने लिहोसिन का spray कर दिया तो जो flag leaf है उसके उपर पौधा ठहर दाता है जितने दिन flag leaf के उपर पौधा ठहरता है उतनी जादा आपकी बाली का साईजे वो बड़ा आता है ये मैंने practical किया है अपने खुद के खेत में जो कि मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ इसमें पौधे का color और आप पौधे क की रंगत देखिए इसमें क्या हुआ है कि जो हमारे पत्ते पर हमने जैसे ही लिहोसिन डाला है तो पौधा ठहर चुका है ठहरने से क्या हुआ कि जो बाली का साईजे वो काफी बड़ा आया और उसी के साथ इस पर टौनिक का काम हुआ तो आपको लिहोसिन अकेला नहीं ड नात्रा में मतलब आप को चार एकड़ में डालना होगा लेकिन मैं इसे बात कर रहा हूँ आपको 6-7 एकड़ में डालना है साथ एकड़ में डाले उसी के साथ आपको 0-0-324 जो बढ़ने वाली है वह बिलकुर रुख जाएगी और पोधा वहीं पर रुख जाएगा उसी के साथ जितने भी आपके प्रोधे से फूल बनने की प्रोसेस या फिर फल बनने की जो प्रोसेस है उन सब के उपर पोधा डायवर्ट हो जायेगा तो 0-22-34 एक तरीके से आपको बहुत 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 बहुतरीन टॉनिक का काम करेगा अगर आप उसको लीहोसीन के साथ कॉम् 34 मिलाना है जो कि 400 ग्राम एकरड़ पर आपको डालना है ऐसा करने से आपको क्या होगा कि दोनों काम होंगे पोधा रुखेगा भी उसी के साथ उसकी जो बाली है उसका साइज भी बड़ेगा तो इस तरीके सा इल्टिमेटली आपको फायदा काफी जादा होगा और उसी के सा चाहिलां बाद आपको 0-050 का स्प्रे करना हो चाहिए इससे आपको जो पैदावार है वो काफी जादा बढ़ जाएगी अगर आपके पास पानी की प्रॉबलम है तो अगर आपके पास पानी की प्रॉबलम नहीं मतल trillion Toni का सिंगल उस्प्रे करें तो इससे भी आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा अब बात आती है खर्च की कि इतना सब चीजे हम डालेंगे तो हमें खर्च कितना लगेगा तो इसमें अगर खर्च आप देखेंगे तो आपको 400 से लेके 430 रुपे के लगभग लगेंगे इससे आपको क्या फायदा होगा ये भी मैं बता देता हूं पहला तो आपका प्रॉपिक योनोजॉल और टेविक योनोजॉल में से कोई सा भी आपने एक डाला तो इससे आपकी जो पोधे हैं उनके जो दाने का साइज ये वो एकदम बराबर आएगा कभी किसी भी कई दाने छोटा या बड़ा नहीं हुगा एक समान पकाओ इसका मतलब यह कि ये भी एक टॉनिक के जैसे काम करेगा उसी के साथ आप लिहोसिन डाल रहें तो लिहोसिन आपके पोधे की हाइड रोग देता है हाइड रोगने से आपकी जो तेज आंधी पवन आनी होती है उससे जो नुकसान होता है उससे आपको बचाओ मिलेगा उस सब चीजों का आप कॉंबिनेशन बनाएंगे तो आपको डेफिनेटली है कि 400 रुपे से अधिक का मैं बोल रहा हूँ तीन गुना फायदास तो होता ही है ये आपको फायदा होगा और आपको इसे ट्राय नहीं करना है आप पूरे रगबे में इसे बिल्कुल भी ना ट्रा करें इसे आप ट्राय करें दो डूरे में अगर आपके पास 10 एकड़ खे थे तो उसमें से आप एक एकड़ के हिस्से में ये चीज़े डाले और इनके बाद इसका गेहू निकाले उसके बाद बाकी 9 एकड़ का निकाले और उसे कंपेर करें कि कौन सा आपका ज्यादा सही ह अगर आपको सही लगे तो आप इसका अगले साल स्प्रे करें लेकिन अभी आप बिल्कुल ना करें क्योंकि आपको भी सीखना है खर्च लगाने से कोई फादा नहीं होता जब तक हमें फादा ना मिले तो ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है वाकि अगर आपको ये वी झाल झाल